वंदे मातरम साथियों, स्वागत है आप सभी का। मेरा नाम है Suresh Malviya और जैसा कि आप सभी को पता है, हमने 1500 plus chapter wise most IMP MCQ से स्टार्ट कर दिए हैं science के, जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए इक्वली बेनिफिशियल होने वाले हैं। उसी सीरीज़ में आज ये हमारा चौथा वीडियो है जो कि पाचन तंत्र से रिलेटेड है। कल हमने पाचन तंत्र की क्लास स्टार्ट की थी, वहाँ पे हमने इसकी पूरी बेसिक डिटेल्स पढ़ ली थी और कुछ हमने क्वेश्चन के साथ बहुत कुछ समझा हुआ था, हमने इसका एनिमेशन भी देखा था और बिल्कुल मैंने आपको डायग्रामेटिक सभी कुछ समझा दिया था। तो उससे आगे के क्वेश्चन हम आज इसमें करने वाले हैं। कल मैंने आपको क्लास के साथ ही थर्टी क्वेश्चन करा दिए थे, बाकी जो फिफ्टी क्वेश्चन के आसपास हैं वो मैं आपको आज इस क्लास में करवाने वाला हूं। तो सभी लोग बिल्कुल क्लास में बने रहिए और आंसर लगाइए। तो ये डायग्राम आप लोगों को मैंने कल समझा दिया था और इसमें भी मैंने ये लगा दिया है। तो अभी मैं ये तो नहीं समझाऊंगा, अब मैं सीधा क्वेश्चन आंसर पे आऊँगा जहां आप लोग अपने आंसर लगाइए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी तक तो हो गए थे, थर्टी वन से अपन स्टार्ट करते हैं। बाकी जो चीज़ें हैं वो मैं आपको साथ ही साथ बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आप लोग आंसर लगा सकते हैं अभी लाइव कमेंट में। ऐसे लगाना, थर्टी वन का ए है, बी है, सी है, तो थर्टी वन का ए होगा तो थर्टी वन ए, ऐसे करते जाना जिससे मुझे आपके आंसर भी पता चलते रहें। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या कह रहा है कि दूध को दही में स्कंदित करने वाला एंजाइम है। <clears throat> भाई दूध को दही में स्कंदित कौन सा एंजाइम कर देता है? स्कंदन मतलब इंग्लिश में बोलें तो कोगुलेशन है ना, उसका मतलब कि दूध का जो थक्का कौन सा एंजाइम जमाता है। तो देखो दूध में जो एंजाइम पाया जाता है वो पाया जाता है रेनिन। <clears throat> सॉरी, कौन सा एंजाइम पाया जाता है? रेनिन एंजाइम पाया जाता है दूध में, ठीक है। वही इस दूध को क्या कर देता है? स्कंदित कर देता है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सभी लोगों का आंसर सही है। दूध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है, जो दूध का जो प्रोटीन है उसको पचाने वाला एंजाइम है। तो अभी देखो दूध का जो प्रोटीन है उसको कौन सा एंजाइम पचाता है? रेनिन। चलो ये रेनिन दो बार आ चुका है तो इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जो रेनिन एंजाइम है, है ना, ये दूध को पचाने का काम करता है पहली बात तो, मतलब कि दूध के प्रोटीन को। और दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? दूध में जो प्रोटीन पाया जाता है उसका नाम है केसीन। कौन सा प्रोटीन पाया जाता है दूध में? केसीन प्रोटीन पाया जाता है। अब आप सब बोलेंगे सर ये रेनिन एंजाइम कहाँ से निकलता है? तो ये रेनिन एंजाइम निकलता है हमारे स्टमक, स्टमक यानी कि आमाशय से निकलता है। और ये ना मेनली जो इन्फेंट होते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना, जो दूध पीते हैं, उनके आमाशय से निकलता है, क्योंकि वो दूध पीते हैं उन्हीं को ये केसीन प्रोटीन पचाने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। तो ये बच्चों के स्टमक से ज़्यादा निकलता है, ठीक है। ये किसके काम आता है? मिल्क को डाइजेस्ट करने के लिए, यानी कि मिल्क के का जो प्रोटीन होता है ना, केसीन प्रोटीन, उसको डाइजेस्ट करने के लिए ये रेनिन निकलता है, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन है, दूध में कौन सा प्रोटीन शर्करा युग्म पाया जाता है, मतलब कि कौन सा प्रोटीन पाया जाता है और कौन सा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। तो दूध में देखो अभी मैंने बताया था प्रोटीन पाया जाता है अपना केसीन, और दूध में जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाएगा तो केसीन पाया जाएगा, तो ये दोनों तो कट गए, तो इन दोनों में से कोई होगा। और उसमें कार्बोहाइड्रेट कौन सा पाया जाता है, तो वो पाया जाता है लैक्टोज, है ना, लैक्टिक एसिड होती है ना, तो लैक्टोज। तो दूध में जो हमारा प्रोटीन शर्करा युग्म है वो कौन सा है, केसीन और लैक्टोज। कौन सा है, केसीन और लैक्टोज। दूध में कौन सा प्रोटीन, केसीन। कौन सा शर्करा यानी कि कौन सा कार्बोहाइड्रेट, लैक्टोज कार्बोहाइड्रेट। ये मीठा होता है ना, ये दूध को मिठास जो है ना दूध में वो लैक्टोज के कारण ही होती है, ठीक है। चलो मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ दूध से रिलेटेड, चलो इस वाले क्वेश्चन में बताऊँगा, ठीक है। तो दूध में पाया जाने वाला मुख्य प्रोटीन कौन सा है, तो अभी मैंने बता दिया था दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है। आप बताओ, चलो आप ही बताओ कौन सा प्रोटीन पाया जाता है। इससे पहले मैं आपको आ, चलो आप आंसर लगाओ, मैं आपको बताता हूँ कि, चलो बता ही देता हूँ, ठीक है। इसका आंसर है केसीन, बता भी दिया था। तो दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, प्रोटीन। और जो मदर मिल्क होता है ना, माँ का दूध, उसमें भी प्रोटीन ही, सॉरी ये केसीन ही पाया जाता है, है ना। आप लोगों ने सुना होगा कि गाय क्या है, माता है, है ना, गाय को माँ बोलते हैं अपने इधर। तो जो गाय का दूध है ना और जो माँ का दूध है उनमें ना बहुत सी सिमिलैरिटीज़ होती हैं, है ना। तो जो छोटे बच्चे होते हैं ना उनको जो भैंस का दूध या बकरी का दूध इनको आप पीने का इतना नहीं बोलते जितना कि गाय का दूध पीने को बोलते हैं, क्योंकि गाय के दूध और माँ के दूध में लगभग लगभग सेम जो है ना इंग्रेडिएंट्स जो भी दूध के अंदर जो पाए जाते हैं वो सभी माँ के और गाय के दूध में पाए जाते हैं, ठीक है ना। और दोनों में से मीठा कौन होता है, माँ के दूध और गाय के दूध में से? तो देखो दुनिया में जितने भी दूध है ना सभी दूधों में सबसे ज़्यादा मीठा दूध होता है वो माँ का दूध होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहते हैं? तो देखो सबसे पहले समझो एंजाइम, <clears throat> एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या बोलेंगे। तो देखो सबसे पहले तो इसका आंसर आप लोग लगा देंगे, मैं बता देता हूँ। इसका नाम है एपो एंजाइम। देखो मैं बताता हूँ इसका आंसर ये कैसे हुआ है। मान के चलो ये हमारा एक एंजाइम है, सॉरी एक सेकेंड, ये कोई एंजाइम है हमारा, है ना। मैंने एक स्ट्रक्चर ऐसा कुछ बना दिया है नॉर्मली, ठीक है। ये अकेला प्रोटीन से बना हुआ भी हो सकता है, है ना, या फिर इसके साथ कुछ और चीज़ भी जुड़ी हो सकती है, ठीक है ना। ये जो और एक्स्ट्रा प्रोटीन के अलावा जो नॉन प्रोटीन भाग होता है ना, किसी एंजाइम में जो नॉन प्रोटीन भाग होता है वो उसे हम बोलते हैं को फैक्टर। क्या बोलते हैं? सी ओ F A C T O R, cofactor, है ना। तो प्रोटीन के अलावा जो भी नॉन प्रोटीन जो भाग होता है एंजाइम का उसे बोलते हैं को कोफैक्टर। और जो एंजाइम भाग होता है, मतलब कि एंजाइम का जो प्रोटीन भाग होता है उसे हम बोलते हैं एपो एंजाइम। और इन दोनों को मिला के जो हम बोलेंगे उसे हम बोलेंगे होलो एंजाइम। तो बात समझ में आई या नहीं आई? देखो, अगर एंजाइम, कोई एंजाइम है उसमें सिर्फ प्रोटीन है, है ना, तो हम उसे क्या बोलेंगे, एपो एंजाइम। अगर कोई एंजाइम में प्रोटीन के अलावा भी कोई और चीज़ है, प्रोटीन के अलावा भी कोई चीज़ ऐड हो रही है, तो जो प्रोटीन के अलावा जो भी नॉन प्रोटीन भाग होगा उसे हम बोलते हैं क्या, कोफैक्टर, है ना। और इन दोनों को मिला के अपन बोलते हैं होलो एंजाइम, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा। तो प्रोटीन के, सॉरी, एंजाइम के प्रोटीन भाग को हम क्या कहेंगे, एपो एंजाइम बोलेंगे। अगला क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन ना बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, MPPSC में भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपके जो एग्ज़ाम्स हैं एसएससी वगैरह, SSC, MP police, railway, इनमें तो ये भर भर के पूछे जाते हैं। तो बढ़िया से अच्छे से इनके आंसर लगाइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि निम्न निम्नलिखित में से कौन सा पाचक एंजाइम नहीं है। इनमें से कौन सा एंजाइम है जो पाचक नहीं है? तो देखो पेप्सिन है, बिल्कुल पाचक एंजाइम है, ये प्रोटीन का पाचन करता है, पेप्टोन्स में तोड़ देता है, जो कि हमारे आमाशय में पाया जाता है। रेनिन मैंने अभी बताया है, है ना। केसिन को कैसिनोजन में तोड़ता है, यानी कि दूध में जो प्रोटीन होती है ना उसका पाचन करता है, है ना। इंसुलिन, देखो इंसुलिन जो है ना, इंसुलिन जो इंसुलिन भाई मेरे, मैंने कल बताया था कल की क्लास में, इंसुलिन एंजाइम नहीं है, इंसुलिन क्या है, एक हार्मोन है, है ना, जो कि ब्लड शुगर को रेगुलेट करता है, ठीक है। अब ये आप बोलेंगे सर दो तीन तो बता दिए, अब चौथा भी बता दीजिए, एमिलाप्सिन, है ना। तो जो एमाइलोप्सिन है ना, एमिलाप्सिन नहीं है, ये एमाइलोप्सिन है, हिंदी में थोड़ा लिखा जाता है ऐसे ही, तो एमाइलोप्सिन है, ये क्या है ना, ये भी एक एमाइलेज है जो कि पेंक्रियास से निकलता है। जैसे लार से एक एमाइलेज निकलता है ना मुंह से, तो ये पेंक्रियास से निकलने वाला एमाइलेज है, है ना। तो ये पेंक्रियाटिक एमाइलेज को हम एमाइलेप्सिन बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी एक एंजाइम है। तो ये तीनों एंजाइम है, इंसुलिन हमारा हार्मोन है। अगला क्वेश्चन है, पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? तो पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी आवश्यकता होगी? हवा, पानी, खनिज की तो नहीं होगी, एंजाइम ही है। एंजाइम क्या करते हैं? देखो आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जो एंजाइम होते हैं वो रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देते हैं, है ना, मतलब कि रिएक्शन को बढ़ा देते हैं। यानी कि अब देखो हमारे शरीर में क्या हो रही है, भोजन में की पाचन की रिएक्शन हो रही है, तो उसको ये बढ़ा देंगे, तो वही चीज़ है। उसी तरीके से ये जो एंजाइम है ना, ये हेल्प करते हैं भोजन के पाचन में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है ना क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ग्लूकोज को इथाइल एल्कोहल में कौन सा एंजाइम बदलता है? तो ग्लूकोज को इथाइल एल्कोहल में कौन सा एंजाइम बदलेगा?
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज को इथाइल एल्कोहल में कौन सा एंजाइम बदलता है? तो ग्लूकोज को जो इथाइल एल्कोहल में जो बदलने वाला एंजाइम है वो है हमारा जाइमेज। तो इसको आप लोग डायरेक्ट याद रख लेंगे, ये जाइमेज करके एक एंजाइम है जो कि ग्लूकोज को इथाइल अल्कोहल में बदल देता है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है वो है किस एंजाइम की उपस्थिति के कारण एचआईवी अपना आकार अक्सर बदल लेता है? देखो एचआईवी की जो है वैक्सीन या दवाई क्यों नहीं बदल पा सॉरी बन पा रही है, तो वो एचआईवी की दवाई इसीलिए नहीं बदल पा रही है कि जो एचआईवी का जो वायरस होता है ना, वो जिस भी प्रोटीन से बना होता है, है ना, वो क्या करता है ना, अपने आकार को चेंज करता रहता है। तो वैज्ञानिक किसी एक प्रोटीन का, जैसे कि आपने देखा होगा ना कोरोना, तो कोरोना में भी वही चीज़ है भाई, वो भी क्या करता है, अपने आकार चेंज करने लगते हैं ये लोग। तो इस वजह से क्या होता है ना, इनकी एक प्रॉपर एक दवाई नहीं बन पाती है। तो ऐसे ही जो एचआईवी वायरस है ना, इसकी भी एक दवाई इसीलिए नहीं बन पाई है क्योंकि ये बार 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 अपने स्वरूप बदलते रहते हैं। तो इसे अपन बोलते हैं रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, है ना। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज करके एक एंजाइम होता है जो कि एचआईवी का रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करता है। तो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है क्योंकि उसमें होते हैं, मतलब कि मछली एक प्रथम श्रेणी का प्रोटीन है, उसमें क्या होता है बताओ, मछली में क्या पाया जाता है? आवश्यक एमिनो अम्ल, अनावश्यक एमिनो अम्ल, सभी आवश्यक वसीय अम्ल, कोई एमिनो अम्ल नहीं। तो देखो जो मछली होती है ना, उसमें ना सारे के सारे जितने भी असेंशियल एमिनो एसिड होते हैं वो सभी इसमें पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन कि जो मुंह में मंड, मंड मतलब स्टार्च का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? आंसर लगाओ इसको, आप लोग कुछ लोग गलत लगा देंगे क्योंकि कल अपन ने जो क्वेश्चन लगाया था आप उस आधार पे लगा दोगे। चलो जब तक आप आंसर लगाओगे मैं आपको बता देता हूँ। देखो हमारे मुंह में जो भी सैलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं, यानी कि जो भी हमारी लार ग्रंथियाँ होती हैं, उनसे ना दो एंजाइम निकलते हैं। एक निकलता है अपना सैलाइवरी एमाइलेज, है ना, एक निकलता है सैलाइवरी एमाइलेज और एक निकलता है हमारा लाइसोजाइम निकलता है, ठीक है ना। तो ये लाइसोजाइम पाचन में भाग नहीं लेता, ये क्या करता है, बैक्टीरिया को मारता है। अब ये सैलाइवरी एमाइलेज हैं, इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है हमारा टाइलिन, क्या होता है टाइलिन, और एक होता है माल्टेज, है ना। ये सैलाइवरी एमाइलेज के ही पार्ट हैं। तो ये टाइलिन क्या करता है, ये स्टार्च का पाचन करता है माल्टोज शर्करा में। किसमें? स्टार्च का पाचन करता है माल्टोज शर्करा में। किसका? स्टार्च का पाचन करता है माल्टोज शर्करा में।
और अभी जो माल्टोज बना, अब माल्टोज का पाचन शुगर में, है ना, यानी कि ग्लूकोज में कौन करेगा, है ना, माल्टोज का पाचन ग्लूकोज में कौन करेगा, वो करेगा माल्टेज एंजाइम। चलो एक बार और बता देता हूँ कि जो सैलाइवा में हमारा क्या पाया जाता है, एमाइलेस पाया जाता है। क्या पाया जाता है, एमाइलेस पाया जाता है। एमाइलेस के दो पार्ट होते हैं, एक होता है टाइलिन। टाइलिन क्या करता है, स्टार्च का पाचन करता है। किसमें करता है, स्टार्च का माल्टेज या फिर माल्टोज शर्करा में। किसमें, माल्टोज शर्करा में, ठीक है ना, माल्टोज शर्करा में, तो ये टाइलिन करेगा, ठीक है। और दूसरा जो पार्ट होता है वो होता है माल्टेज। तो ये माल्टेज जो एंजाइम है वो किसका पाचन, ये जो माल्टेज शर्करा बनी हुई है ना, इसका जो अपना ग्लूकोज है ना उसमें पाचन कर देगा। I think clear हो गया होगा। फोर्टी वन, फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा एक रेशेदार प्रोटीन है? तो देखो रेशेदार प्रोटीन कौन है, रेशेदार प्रोटीन इनमें से हीमोग्लोबिन, एल्ब्यूमिन, केराटिन और एंजाइम। इनमें से जो केराटिन होता है ना, जो कि हमारे नाखून हो गए, खुर हो गए, है ना, इनमें पाया जाता है, ये रेशेदार प्रोटीन है, है ना। क्योंकि देखो नाखून में भी कभी आपके नाखून को आपने देखा होगा, है ना, <laughs> तो उसमें रेशे टाइप बनते हैं, खुर वगैरह ये सब रेशेदार होते हैं। तो ये रेशेदार प्रोटीन कौन सा है हमारा, केराटिन जो प्रोटीन होता है वो रेशेदार है। कौन से अंग पर उंगली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती हैं जिन्हें दीर्घ रोम अथवा दीर्घ रोम अथवा रसांकुर कहते हैं? तो देखो मतलब कहने का मतलब है विलाई, है ना, विली या विलाई, है ना, ये मैंने आपको कल बताया था। तो बताओ ये कहाँ पे होती हैं, बड़ी आंत में होती हैं, मूत्राशय में होती हैं, छोटी आंत में होती हैं, पेट में होती हैं। विलाई कहाँ पाई जाती हैं, छोटी आंत में पाई जाती हैं। मैंने बोला था ना फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होते हैं, छोटी आंत में पाए जाते हैं, जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनका एब्जॉर्प्शन ये करते हैं। अगला क्वेश्चन है question number forty four. Very good, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हो आप सभी लोग। मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो देखो मैंने बताया हुआ था, कल पढ़ाया हुआ है कि भाई सबसे ज़्यादा जो पाचन होता है वो कहाँ होता है, बताओ। पेंक्रियाज में होता है क्या? नहीं होता। बड़ी आंत में होता है क्या? बिल्कुल नहीं होता। बड़ी आंत में तो उसमें अपना केवल पानी का अवशोषण होता है। छोटी आंत में होता है, कहाँ होता है? छोटी आंत में। छोटी आंत में पूर्ण पाचक, पूर्ण पाचक रस कहाँ पाया जाता है? छोटी आंत में ही, है ना, छोटी आंत में ही मिलता है ना। ये पूर्ण पाचक रस कहाँ से निकलता है? ये पेंक्रियास से निकलता है और हमारी छोटी आंत में आके मिल जाता है। तो इसलिए छोटी आंत में जितने भी, चाहे तो वो फैट हो, प्रोटीन हो या कार्बोहाइड्रेट हो, सभी को पचाने वाले एंजाइम्स छोटी आंत में ही आके मिलते हैं और वो वहाँ पे पूर्ण पाचन होता है। वसा का पाचन केवल एक ही जगह होता है, वो कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप लोगों ने टिक कर दिया होगा, क्या? छोटी आंत। अगला जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो देखो विलाई के द्वारा किए जाते हैं, विली जो रसांकुर होते हैं उनके द्वारा किए जाते हैं, वो उंगलियों जैसी संरचनाएं होती हैं, छोटी आंत में होती हैं, है ना। चलो आंसर ही दे दिया मैंने, कहाँ से? छोटी आंत से, ठीक है ना। चलो क्वेश्चन नंबर 46 है, सिग्मोइड कॉलोन किसका भाग है? तो देखो जब मैं आपको बड़ी आंत बताया था ना, तो बड़ी आंत को तीन चार पार्ट में डिवाइड थी, तो ये लास्ट जो पार्ट होता है ना बड़ी आंत का, है ना, जो जो रेक्टम और एनस से पहले, यानी कि जो जो क्या बोलते हैं यार उसको, जो गुदा द्वार होता है, गुदा से पहले क्या होता है, जो जहाँ पे मल संग्रहित होता है उसे रेक्टम बोलते हैं, उससे जो पहले का जो पार्ट होता है ना उसे अपन बोलते हैं सिग्मोइड कॉलोन, है ना। तो ये कहाँ होता है, सिंपल सा अपन से पूछा, इतना डिटेल्स तो नहीं पूछी, उन्होंने पूछा है कि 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 कहाँ गया भाई, है ना, सिग्मोइड कॉलन किसका भाग है, तो ये किसका भाग है, बड़ी आंत का भाग है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47, मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो लीवर है, थायराइड है, पीयूष है या लार ग्रंथि है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? लीवर, यानी कि यकृत सबसे बड़ी ग्रंथि है। और जो दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है वो कौन है? पैंक्रियाज है। कौन सी है? पैंक्रियाज। दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि पैंक्रियाज है और सबसे बड़ी ग्रंथि है लीवर। अगला क्वेश्चन है, लीवर किसका भरपूर स्रोत है? लीवर में किस, अगर आप लीवर खाओगे, है ना, अगर आप नॉन वेज अगर खाते हैं तो लीवर किसका भरपूर स्रोत है? तो लीवर में बताओ किस चीज़ का भरपूर स्रोत होगा? लीवर से क्या निकलता है? बाइल जूस निकलता है। बाइल जूस क्या करता है? फैट का इमल्सिफिकेशन करता है, यानी कि वसा का कुछ वो छोटे छोटे टुकड़ों में उसको तोड़ देता है, है ना। तो वसा के घुलनशील विटामिन इसमें पाए जाएंगे, ठीक है ना। लीवर इनका स्रोत होता है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी भी पाचक एंजाइम का स्रावण नहीं करता? इनमें से कौन है जिससे पाचक एंजाइम नहीं निकलता? देखो लार ग्रंथि से निकलता है, आमाशय से निकलता है। अब आप कंफ्यूज होंगे सर लीवर है कि तिल्ली है? तिल्ली मतलब प्लीहा या फिर स्प्लीन, इसे इंग्लिश में बोलेंगे, क्या बोलेंगे? स्प्लीन। तो मेरे दोस्तों ये स्प्लीन से, स्प्लीन जो है ना तिल्ली, इससे भी एक पाचक एंजाइम निकलता है और उसका जो नाम है I think ए प्रोटीज करके ऐसा कुछ है, है ना। तो वो प्रोटीन का पाचन करता है, इससे जो भी एंजाइम निकलता है। तो ये तीनों से एंजाइम निकलते हैं, लीवर से एंजाइम नहीं निकलता है। तो इसका आंसर होगा लीवर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में से किसका संश्लेषण यकृत द्वारा किया जा सकता है? तो अभी यहाँ भी आप कंफ्यूज हो सकते हैं। कल मैंने आपको जो स्लाइड थी उसमें पढ़ाया भी था कि यकृत द्वारा दो विटामिन को स्टोर किया जाता है। स्टोर, स्टोर करना मतलब संग्रह करना, है ना। स्टोर ए और डी को किया जाता है।
है ना, ये स्टोर कर रहा है। लेकिन यहाँ पे बोला है संश्लेषण यानी कि सिंथेसिस, मतलब कि बनाना। कौन से विटामिन को बना सकता है लीवर? तो विटामिन ए को बना सकता है और वो बीटा कैरोटीन कोशिकाएं उसमें पाई जाती हैं उनके द्वारा बनाता है। तो ये विटामिन ए का संश्लेषण करता है कौन? लीवर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग चूषण करता है? मतलब कि जो भोजन में जो विषैले पदार्थ बन होते हैं उनको कौन सा अंग हमारा है जो उसको एब्जॉर्ब कर लेता है? आमाशय करता है क्या? बिल्कुल नहीं करेगा। अग्नाशय करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। वृक्क करेगा कि यकृत करेगा? देखो वृक्क तो अपना क्या करता है भाई, फिल्ट्रेशन का काम करता है और तो कुछ उसका काम नहीं है चूसना वूसना। यकृत ही करेगा, है ना। ब्लड का प्योरिफिकेशन अगर सही ढंग से अपन बोलें तो वो कौन करता है? यकृत ही करेगा। और यकृत क्या करेगा? यूरिफिकेशन करेगा, मतलब कि यूरिया का निर्माण भैया कहाँ? यकृत में होगा। फिर ये यूरिया कहाँ चला जाएगा? हमारे जो मूत्राशय है ना वहाँ चला जाएगा, है ना, फिर वहाँ से आगे की प्रोसेस होगी। तो भाई ये यकृत में होता है, इसको ध्यान देना। 52, निम्नलिखित में से वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो जितने भी क्वेश्चन हैं मैंने कल आपको पढ़ा ही दिए थे, तो आप लोग बड़े आसानी से आंसर इनके कर रहे हैं और कर भी सकते हैं। जिनको नहीं बन रहा है वो कल की क्लास देख लेंगे और करेंगे। तो कौन सा अंग है जो सॉरी कौन सा अंग है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को जमा करता है? तो मैंने कल ही बताया था कि यकृत ही है, है ना। जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है, जो एक्स्ट्रा एनर्जी होती है, वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में यकृत में जमा हो जाती है। और जब हम व्रत वगैरह रहते हैं या भूख वगैरह जब लगती है, है ना, तो ये क्या करता है, जब भी हमें भूख महसूस होती है तो ये क्या करता है, यहाँ से पैंक्रियास से निकलता है क्या, इंसुलिन। इंसुलिन इसको स्टिमुलेट करेगा, यकृत से बोलेगा भैया इस इंसान को भूख लग रही है, इसके ब्लड में ग्लूकोज डाल दो। और ग्लूकोज डालते ही क्या हो जाएगा भाई, ग्लूकोज से क्या मिलती है, इंस्टेंट एनर्जी मिलती है और हमें एनर्जी मिल जाती है, 3-4 घंटे तक फिर भूख नहीं लगती है। तो शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट कहाँ जमा होता है, यकृत में जमा होता है। कल की क्लास देख लेना, वहाँ पे मिल जाएगा, मिलेगा आपको ये सब चीज़। निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त को शुद्ध करता है? तो देखो ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कौन बदलेगा, वही लीवर ही बदलेगा। अभी देखो ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर हो गया था क्या, ग्लूकोज। अब इंसान को भूख लगेगी, लगेगी कि नहीं लगेगी, तब वो यही जो स्टोर्ड ग्लाइकोजन है इसका ग्लाइकोजेनेसिस हो जाएगा और ये ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाएगा और एनर्जी इंसान को मिल जाएगी। ये लीवर का काम है भाई। स्तनधारी इसमें यूरिया बनाते हैं। तो देखो यूरिया का निर्माण कहाँ होता है, मैंने बता ही दिया है। यूरिया का निर्माण कहाँ होता है बताओ जल्दी से। यूरिया का निर्माण गुर्दे में होता है, प्लीहा में होता है, मूत्राशय। बहुत से लोग ये लगा के आएंगे पर ये नहीं है मेरे भाई लोग, क्या है, यकृत में होता है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है?
बता दो किसकी उत्पत्ति। लाइपेस तो कहाँ है ना, आ, ये अपना लाइपेज जो एंजाइम है ये अपना निकलता है शायद पेंक्रियास से निकलेगा, है ना। यूरिया का निर्माण, श्लेष्मा जो झिल्ली है ना, म्यूकस और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ये सभी अपने कहाँ से निकलेंगे, स्टमक से। यूरिया, यूरिया का निर्माण करना है भाई साहब, यकृत का काम। अगला क्वेश्चन है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सही आंसर दिया सभी लोगों ने, बहुत शानदार। छप्पन, ग्लाइकोजन निम्नलिखित में से किस में जमा होता है? तो ग्लाइकोजन किसमें जमा हो जाता है, अभी तो बताया यार, ये कितनी बार पूछ चुके हैं, यकृत में जमा हो जाता है ना, बी इसका सही आंसर है, है ना। तो आंसर आप कैसे लगाएंगे, छप्पन का बी ऐसे करके। सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारी धातु की विषाक्तता यकृत सिरोसिस या यकृत निक्रोसिस पैदा करती है? चलिए इसका आंसर दीजिए। देखो सबसे पहले तो निक्रोसिस का मतलब मैंने आपको सेल वाली क्लास में बताया था कि जब जीवित जीवित शरीर के अंदर जब सेल की मृत्यु होती है तो उस क्रिया को निक्रोसिस बोलते हैं। जब सेल मरने लगती है ना, है ना, जीवित शरीर के अंदर जब सेल मरती हैं तो उस क्रिया को निक्रोसिस बोलेंगे। अब यकृत निक्रोसिस कैसे होगा भाई? यकृत कॉपर जब अधिकतम हो जाएगा ना, यकृत के अंदर कॉपर की जो है ना मात्रा बढ़ जाएगी तो यकृत निक्रोसिस हो जाएगा आपको। आपको ना हो भाई, भगवान करे, है ना, <laughs> सॉरी गलती से निकल गया, है ना। तो यकृत निक्रोसिस हो सकता है किसी भी इंसान को अगर उसमें कॉपर की मात्रा बढ़ जाएगी। 58 का जो है वो है मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन, एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्ततन द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो देखो अभी ये खाद्य विषाक्ततन समझ में आता होगा एफ्लाटॉक्सिन क्या है, है ना। तो देखो ये जो एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्ततन है ये क्या है, देखो जो अपने जैसे कि मान के चलो आलू टमाटर जो भी खेतों से जो सामान मिलते हैं, है ना, गेहूँ, है ना, ये जो जो भी अपने दाल वगैरह, इनमें क्या करते हैं किसान लोग, क्या करते हैं अधिकतम उत्पादन के लिए कीटनाशक वगैरह डाल डाल देते हैं, है ना, और भी कई ऐसे इंजेक्शन वगैरह लगा देते हैं फलों में। तो इन चीज़ों से क्या हो जाता है ना, ये खाद्य पदार्थ है ना विषैले हो जाते हैं और ये यही चीज़ हमारी कहलाती है एफ्लाटॉक्सिन खाद्य विषाक्ततन। और जब हम इन विषैले पदार्थों को खाएंगे तो देखो सभी का फिल्ट्रेशन करने का ठेका किसने लेके रखा है, अपने किसने लेके रखा है, यकृत ने लेके रखा है, तो इसी का कबाड़ा हो जाएगा, ठीक है ना। तो इससे कौन सा अंग प्रभावित होगा, यकृत ही प्रभावित होगा। हेपेटाइटिस मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो देखो हेपेटाइटिस क्या होता है, सुना होगा ना, हेपेटाइटिस ए, हेपेटाइटिस बी और पता नहीं कौन कौन से हेपेटाइटिस आ गए, है ना। तो हेपेटाइटिस का मतलब होता है जो हमारा लीवर है ना उसका फूल जाना, है ना, स्वेलिंग ऑफ लीवर, है ना, लीवर में स्वेलिंग आ जाना यानी कि लीवर का फूल जाना, है ना। तो अभी देखो लीवर जब फूलेगा तो प्रभावित भी लीवर ही होगा ना। चलो पीलिया रोग किसके संक्रमण से संबंधित है? तो पीलिया, जो लोग, आपने सुना होगा, जो लोग को ज़्यादा वो पीते हैं ना, अल्कोहल जो ज़्यादा कंजम्पशन करते हैं, है ना, तो उनको पीलिया ज़्यादातर देखने को मिलता है, है ना। तो पीलिया उनको होता है। तो पीलिया, और देखना कभी-कभी जब जिनको ज़्यादा अल्कोहल मतलब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का जॉन्डिस हो जाता है ना, वो इन्हीं को होता है, जो जो दारू लोग पीते हैं ना उन्हीं को। तो पीलिया रोग जो होता है वो किससे संबंधित होता है? यकृत से संबंधित होता है, ठीक है ना। ऐसा मुझे पता है क्योंकि मेरे एक फ्रेंड के एक जीजाजी थे, वो बहुत वो पीते थे, तो उनको पीलिया से ही उनकी डेथ हुई थी, ठीक है। पीलिया रोग या सॉरी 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 गुर्दा तो नहीं लगा दिया मैंने, इसका क्या आंसर यकृत ही लगाया ना, हाँ ठीक है, पीलिया यकृत से संबंधित है। सिक्सटी वन, निम्नलिखित में से किस ग्रंथि से पित्त उत्पादित होता है? तो हमने कल पढ़ा हुआ था पित्तरस कहाँ से, ये हमारा लीवर था, है ना। लीवर में यहाँ पे एक क्या लगी होती थी, पित्ताशय लगा होता था, यहाँ से पित्तरस बनता था, इसमें स्टोर होता था, पित्ताशय में स्टोर होता था, लीवर में बनता था, ठीक है। तो ये कहाँ से, लीवर से उत्पादित होता है, पित्ताशय में तो स्टोर होता है। स्टोर कहाँ होता है, देखो ये क्वेश्चन आ ही गया, तो कहाँ स्टोर होगा, है ना, कहाँ होगा, बिल्कुल वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सिक्सटी टू का सी, पित्ताशय में ही ये स्टोर होगा। मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों तरीके का काम करती है? तो देखो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी, जैसे ये कोई ग्रंथि है, ये अंदर से और बाहर से दोनों तरफ से स्रावण कर रही है, है ना। तो देखो अंतःस्रावी और बहिःस्रावी जो ग्रंथियां होती हैं ये एंजाइम और हार्मोन्स, है ना, <clears throat> जो अंतःस्रावी होंगी वो किसका, हार्मोन्स का, और जो बहिःस्रावी होंगी वो किसका, किसका किसका, एंजाइम का स्रावण करती है। तो भाई कौन सी ग्रंथि है जो एंजाइम और हार्मोन दोनों का स्रावण करेगी, वो है, बताओ, मिक्स ग्लैंड कौन सा है, अग्नाशय है, पेंक्रियाज है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। सिक्सटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि इंसुलिन बनाती है? तो इंसुलिन कौन बनाता है, कौन करता है इंसुलिन का निर्माण? तो इंसुलिन का निर्माण तिल्ली नहीं करती है, यकृत नहीं करता है, अग्नाशय करता है, है ना। अग्नाशय में भी कौन, लैंगरहैंस की द्वीप समूह में एक कोशिका होती है, बीटा कोशिका, वहाँ से इंसुलिन निकलता है, ठीक है, बिल्कुल बहुत बढ़िया। सिक्सटी फाइव, मानव शरीर के किस अंग से इंसुलिन का स्रावण होता है, किस अंग से होता है? अग्नाशय से होता है। बहुत शानदार, सही आंसर है, सभी लोगों का सही आंसर है। कहाँ से होता है? सिक्सटी फाइव का ए, अग्नाशय। पैंक्रियास की कोशिकाएं जो इंसुलिन स्रावित करती हैं या उत्पन्न करती हैं उनको क्या कहते हैं, बताओ जल्दी बताओ। थाइमस बोलते हैं, एस्ट्रोजन बोलते हैं, कार्पस एपिडिडाइमिस बोलते हैं, या आइलैंड्स ऑफ लैंगरहैंस। अभी बताया था बातों बातों में ही मैंने थोड़ी देर पहले, आइलैंड्स ऑफ लैंगरहैंस जहाँ से इंसुलिन निकलता है, है ना, पैंक्रियास की ये जो आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस है यहाँ से निकलता है। इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंसुलिन की खोज किसने की थी बताओ?
एड ये जेनर ने, बॉक्समैन ने, लाइन इन तीनों ने नहीं करी थी, ठीक है। <laughs> किसने करी थी? बेंटिक व वेस्ट ने करी थी। याद रख लेना ये नाम को, बहुत आईएमपी कई बार पूछा गया है। इंसुलिन की खोज बेंटिंग व वेस्ट ने की थी। इंसुलिन एक प्रकार का क्या है बताओ? हार्मोन है, प्रोटीन है, एंजाइम है, विटामिन है। जल्दी से इसका आंसर करो, कई बार बता चुका हूँ कल से आज तक, है ना। तो इंसुलिन क्या है? एक वेरी गुड, बहुत शानदार हार्मोन है। इंसुलिन एक हार्मोन है, ठीक। अगला क्वेश्चन है, कौन सा हार्मोन रक्त में शर्करा की मात्रा यानी कि ग्लूकोज को नियंत्रित कौन सा हार्मोन करता है? ग्लूकोजन, थायरोक्सिन, ऑक्सीटोसिन, तीनों नहीं करते। कौन करता है? इंसुलिन करता है। इंसुलिन ही करता है ना, इंसुलिन निकलता है, बोलता है लीवर से भैया जाओ, ये जो तुम्हारे पास जो ग्लाइकोजन है उसका ग्लाइकोजनेसिस करके ब्लड में ग्लूकोज भेजो। कम हो गया <laughs> या ज़्यादा हो गया, मतलब ज़्यादा नहीं कम हो गया, तभी तो वो निकलेगा वहाँ से, ठीक है। तो कौन करेगा? इंसुलिन करेगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्नलिखित में से किन कोशिकाओं से इंसुलिन का रिसाव होता है? बताओ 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 बताओ, है ना। पैंक्रियाज में <clears throat> आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस की कौन सी? बीटा सेल से। कौन सी सेल से? बीटा कोशिकाओं से निकलेगा। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सही आंसर है। इकहत्तर, शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह का रोग होता है? मधुमेह मतलब डायबिटीज। बताओ किसकी खराबी होगी? लीवर में खराबी आ जाएगी कि पैंक्रियाज में खराबी आएगी? इन दोनों में तो नहीं आएगी। बताओ इन दोनों में से कौन आंसर होगा, लीवर और पैंक्रियाज में से? जल्दी बताओ। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, पैंक्रियाज, क्योंकि रेगुलेशन तो पैंक्रियाज का ही काम है ना। चलो, किस रंग द्रव्य की उपस्थिति के कारण मानव का जो मल है उसका रंग पीला होता है? बताओ। पेप्सिन, रेनिन, एमिलेज, तीनों नहीं। यूरोबिलिन, आपने कल अपन ने पढ़ा था ना, यकृत क्या करता था, अपना जो लीवर क्या करता था, कल अपन ने पढ़ा था कि लीवर क्या करता था, जो डेड आरबीसीज होती थी, डेड आरबीसीज, उनको बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन में कन्वर्ट करता था, और वही चीज़ ये है यूरोबिलिन, है ना। ये पीले रंग के पित्त वर्णक होते हैं और यही जो हमारा मल है उसका पीले रंग का कारण है भाई। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भाग में पाचक और श्वसन नलियां क्रॉस करती हैं? भाई पाचक और श्वसन नलियां कहाँ क्रॉस करती हैं? तो हमने कल पढ़ा था, ये हमारा मुंह था, यहाँ पे इपोग्लोटिस लगा हुआ था और यहाँ से, है ना, ये इपोग्लोटिस लगा हुआ था, यहाँ से हमारी ग्रसनी ईसोफेगस जा रही थी और यहाँ पे हमारा क्या था, लैरिंग्स था, यानी कि ये श्वास नली थी और ये हमारी फूड पाइप था, यानी कि खाने का पाइप था। ये दोनों कहाँ, ये दोनों ही क्रॉस करती हैं ना, है ना, कहाँ क्रॉस करती हैं ये? ये हमारी क्रॉस करेंगी ग्रसनी में, है ना, ग्रसनी में करेंगी। अगला जो है वो है एलिमेंट्री कनाल।
यानी कि आहार नाल में स्टार्च का पाचन में अंतिम उत्पाद क्या होगा? तो जो स्टार्च है हमारा, है ना, मंड, उसके पाचन में अंतिम उत्पाद क्या होता है? देखो स्टार्च का पाचन होता है माल्टेज में, माल्टेज शर्करा में, माल्टेज का पाचन होता है ग्लूकोज में, तो लास्ट में क्या निकल के आएगा? ग्लूकोज निकल के आएगा। बहुत बढ़िया, है ना, सही आंसर है, सभी के सही आंसर है। सेवेंटी फाइव, जैव तंत्र में संख्या की दृष्टि से सर्वाधिक बहुतायत में कौन सा तत्व पाया जाता है? मतलब जो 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 भी जीवित लोग हैं उनमें सबसे ज़्यादा कौन सा तत्व पाया जाएगा? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन, नाइट्रोजन। तो सभी को पता है ये तो, बिल्कुल वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सही आंसर है सभी का। क्या है? ऑक्सीजन, ठीक है ना। तो हमने ये पिछहत्तर क्वेश्चन ऐसे लगा लिए हैं और इनके अलावा भी हमने मतलब कि बहुत सारा कुछ है ना फैक्ट के साथ एक्स्ट्रा पढ़ लिया है। तो इतना आपके लिए काफ़ी है पाचन तंत्र से। तो कल की क्लास भी देख लेना, ये भी देख लेना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना, क्लास को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, टेलीग्राम ज्वाइन करना नहीं भूलना, Suresh Malviya Sir से ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैं इसकी पीडीएफ सेंड कर दूँगा, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, है ना, और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ठीक है। चलिए ठीक है, सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम।